तो दोस्तो टेक्नो टिप्स में आपका फिरसेश हो गते हैं जो बहुत से मेरे दोस्तों को कॉम्पेटर में प्रॉलेम आ रहा है स्क्रीन गाइब हो जाता है कॉम्पेटर तो अउन रहता है लेकिन डिस्प्ले नहीं आता है इसे बहुत से छोड़े ब्रॉले में दोस्तों कैसे सॉल करने है चलिए देखते हैं देखिए यह हैं इसका डिस्प्ले नहीं आ रहा है इसके कारण क्या क्या हो सकते हैं तो देखिए प्रोसेसर जिसका फैन गुम रहा है वह प्रोसेसर देखिए डिस्प्ले नहीं आ रहा है इसका कारण हो सकता है प्रोसेसर और रैम और टाइम और डेट की बैटरी इन तीनों चीजों का फ्रॉल्लम हो सकता है हम अब भी प्रोसेसर खोलेंगे प्रोसेसर खोल रहे हैं देखिए प्रोसेसर खोल दिया बाद में हम रैम खोलेंगे देखिए प्रोसेसर खोल लिया अब रैम खोलेंगे इन प्रोसेसर खोलेंगे यह जो प्रोसेसर के फैन का जो निचला हिस्सा है यह अच्छी तरह से अपने को साफ करके लिए ना है पर रैम भी कुलना है पर रैम पे भी बहुत सारी बस्ट रहती है जिसे अच्छी तरह से साफ करना होता है और अब हम बैटरी निकालेंगे जो भी डिस्प्ले गायब होने का कारण हो सकती है बैटरी निकालके अच्छी तरह से हम चेक कर लेंगे कि वो चार्ज है या नहीं है बैटरी निकालने के बाद तो देखिए दोस्तो मैं आपको अब बताता हुद ये बैटरी भी हमने निकाल लिए है ज्याद़ तर के बैटरी का भी प्रॉल्लम हो सकता है बैटरी अपने को चेक करनी है चार्ज है या नहीं है चलो उसकी चार्ज है देखिये दोस्तों यह तीन प्रॉलम हो सकते है बैटरी रेम और प्रोसेसर इन तीनु में से एक भी चीज ने ठीक से काम नहीं किया तो हमारे कंप्योटर का डिस्प नहीं आ सकता तो मैं लगत यस ना महँर में चीजे यह तीन है हमें इन इस फीली टीन चीजिओों का ध्यान रखना है रैम बैकरी और प्रोसेसर तो करना क्या है उस तो प्रोसेसर के नीचे का जो हिस्सा है यह अच्छी तरह से अपने को साप करना है और इसे अच्छी तरह से साप कीजिए इसके नीचे जो पेस्ट लगी रहती है उसे पूरी तरह से क्लीन कीजिए सेम आप प्रोसेसर के उपर का भी इसाव इसी हिसाब कीजिए तो यह मैं आपको ओल्ड PC का दिखा रहा हूँ लेकिन नए PC के प्रोसेसर को चालग रहते हैं जो वीडियो गया कि आखिर मैं आपको नए प्रोसेसर के भी फूटो दिखाऊंगा यानि कि आपको कोई टेंशन नहों आपको कोई मॉडल रहा हूँ प्रोसेस तो यही है उसे ठीक करनी की चाहे नया PC हो या पूराना PC हो सेम सब PC को प्रोसेसर रहता है सब PC को रैम रहती है है टो यही कोई बात नहीं है देखवते हो प्रोसेसर में ने साब कर दिया है वहाँ प्रोसेसर को लगाएंगे तो तो सिस्टम नया हो या पूराना सब में है तो वही है प्रोसेसर है और फैन है मेरे पास नया प्री का वह ल्टी भी से अवैलेबल नहीं था सब्सक्राइब मेरे पास स्वेशल आपकर करने का अगर आपके पास नहीं है तो खोड रवर जो रहता है बेंसी का खोड रवर उस से भी आप साप कर सकते हैं रैम को अच्छी दरह से दोनों साइट से रहां सापकरने हैं प्रेम भी बिठा दी प्रोसेसर भी बिठा दिया तो देखिए दोस्तों प्रोसेसर को फिट करते समय एक चीज ज़रूरी धेन में रखनी चाहिए प्रोसेसर के उपर हमें एक बेस्ट लगाना है जो फैन को और प्रोसेसर को अच्छे से पकड़ से कनेट कर देता है यह पेस्ट है दोस्तों यह पेस्ट हम प्रोसेसर भी लगाएंगे और फैन पे भी लगाएंगे यह पेस्ट बहुत ज़रूरी है दोस्तों यह पेस्ट अग अब हमें प्रोसेसर अच्छे से पीट करना है अच्छे से पीट करेंगे हम प्रोसेसर ठीक से पीट करेंगे देखो प्रोसेसर ठीक से फीट हो गया अब चेक करेंगे ठीक से फीट करेंगे चलो ठीक से फीट हो गया अच्छे से करेंगे हो एक लो गया अच्छे से थानवे हो गया अच्छे Français ठीक से फिट हो गया अब हम स्क्रीन चेक करेंगे डिस्प्ले आता है या नहीं है पुदो कि मीरे इसाफ से तो आना यह चाहिए कि इन दिनों अगर आप घर पर किलियर करते अधी डिस्प्ले आं गा है आएंगा दुस्तों शोल पैसे खर्च करने की कוई जरूरत नहीं है महें बहेंगे सर्वे सेंटर में जाने की जरूरत नहीं है बैटरी भी लगा दिया चलो चेक करते हैं ओन होगया दिस्प्ले आता है या नहीं चलो देखते हैं यह मेरा मॉनिटर और दिस्प्ले आ गया चलो दोस्तों डिस्प्ले आ गया आप भेश अगर सकते हैं बिल्कुली जी इसी नया हो या किया दिखाया है के लिए कोजर मारे मेले मुशान देखिया दोस्तों ये न्यां किसी है कि there वही प्देत करना होई रम क्लेंग करनी है और वही जो घ्री है वही बैटरी लगानी है यह सब चीजह कंगी करने आपका PC का डिस्प्लिय आ जाएंगा महिंगे सर्विस सेंटर में जाने की पैसे खर्च करने की कोई ज़रूत नहीं है आप अपना PC क्लियर कर सकते हैं आज के लिए वस इतना ही तैंक यू दोस्तों और प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए जाहिं, हवा लख रफ लिए कर दो कर दो